Hello Dosto, मैं राहुल और मेरे पास है Infinix Smart HD 2021 और आज के समय में जो है इसके फीचर्स के बारे में बात करेंगे, जिसे जानकर आप जो है इस फोन को बड़े आराम से यूज कर पाएंगे। इस फोन में जो हमें एंड्रॉयड 10 गो एडिशन देखने को मिल जाता है, साथ साथ इन्फिनिक्स का खुद का कस्टम स्किन दिया गया है जो कि है Infinix X O S 6.2.0। Basically जो है देखते हैं इस फोन में जो है क्या क्या फीचर दिया गया है जिसे जो आप इसे आराम से यूज कर पाएगा। तो ये वीडियो जो आप एंड तक देख लीजिएगा। तो फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरीके के इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहता हूं। और अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दिएगा, नहीं पसंद आता है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं without wasting time. So let's go. So friends, बात करते हैं सबसे पहले फीचर की, वो है होम स्क्रीन कस्टमाइजेशन। अगर आप जो है कुछ इस तरीके से करते हैं तो नीचे की तरफ आपको जो है सेक्शन देखने को मिल जाते हैं, वॉलपेपर, विजिट्स, एक्स थीम और मेनू का। या फिर आप यहाँ पर जो है खाली जगह पर लॉन्ग प्रेस एंड होल्ड करके रखिएगा तो आपको यहाँ पर मेनू देखने को मिल जाएगा। वॉलपेपर में जाकर आप यहाँ पर वॉलपेपर चेंज कर सकते हैं। विजिट सेक्शन में जाइएगा तो यहाँ पर जितने भी एप्लीकेशन आपने इंस्टॉल करे होंगे उनके शॉर्टकट विजिट्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। यहाँ पर जो एक कमाल का विजिट्स है वह है सफल का, जो कि है यहाँ पर जो है आपके जितने भी जो है वॉलपेपर वगैरह होते हैं, आपको क्या करना पड़ता है, हर बार वॉलपेपर में जाकर चेंज करना पड़ता है। बट अगर आप इसे जो है होम स्क्रीन में ले लेते हैं, जस्ट एक बार टैप कीजिएगा और यहाँ पर हर बार जो है आपको वॉलपेपर चेंज होता हुआ नजर आ जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो ये काफ़ी कमाल का ऑप्शन है, डेफिनेटली आप चाहे तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और भी काफ़ी सारे ऐसे शॉर्टकट विजिट्स आपको एप्लीकेशन वगैरह के देखने को मिल जाएंगे। एक थीम दिया गया है, बेसिकली यहाँ पर जो है आपको थीम एप्लीकेशन प्री इंस्टॉल देखने को मिलता है, जहाँ पर आप जो है थीम वगैरह वॉलपेपर वगैरह लगा सकते हैं। यहाँ पर जो है कैटेगरी वाइज चूज कर सकते हैं, रैंक वाइज चूज कर सकते हैं। वॉलपेपर में भी सेम चीज़, कैटेगरी रैंक वाइज। डिस्कवरी में जाएगा तो यहाँ पर आपको जो है थीम और डी आई वाई देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर जो है मी में जाइएगा तो यहाँ पर जितने भी थीम वगैरह डाउनलोड करके रखेंगे वो सारे के सारे यहाँ पर शो हो जाएंगे। मेन्यू में जाएगा तो मेन्यू में यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर जो है हाइड ऐप का ऑप्शन देखने को मिलता है। बेसिकली आप यहाँ पर एप्लीकेशन को हाइड कर सकते हैं। ऐड पे क्लिक कीजिएगा, जिस भी एप्लीकेशन को आप हाइड करना चाहते हैं आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर जो है आपका हाइड हो जाएगा, जिसके आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। इनफैक्ट सेटिंग्स पे आएगा, यहाँ पर जो आप पासवर्ड भी लगा सकते हैं। यहाँ पर जो है आपको जो पासवर्ड लगाना है आप सिंपली उस पासवर्ड को लगा दीजिएगा <clears throat> और यहाँ पर आपका पासवर्ड लग जाएगा। अब यहाँ पर जो है कोई भी आपका हाइड ऐप में आता है, अगर यहाँ पर आके हाइड ऐप में आता है तो यहाँ पर पासवर्ड देकर ही उसको एंटर लेना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर जेसस सेटिंग्स का देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आपको जो है काफ़ी सारे जेसस देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर जो है लॉन्चर का देखने को मिल जाता है और यहाँ पर टू फिंगर अप करने से जो आपका हाइड ऐप आ जाता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर जो है कुछ इस तरीके से अगर मैं टू फिंगर को अप करता हूँ तो ये देखिए हाइड ऐप डायरेक्टली ओपन हो जाता है। आपको बार बार जो है मेनू में जाने की जरूरत नहीं, पासवर्ड दीजिएगा, उसके बाद यहाँ पर हाइड ऐप देख पाएगा। तो यहाँ पर जो है ये सारे जो है आपको जेसस वगैरह देखने को मिल जाएंगे। इन्हें आप अपने हिसाब से कस्टमाइज भी कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो उस हिसाब से आप यहाँ पर जो है कस्टमाइज कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पर जो है स्विच का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा।
बेसिकली यहाँ पर जो है आपका होम स्क्रीन जो स्विच करता है ना, इसको आप यहाँ पर जो है अपने हिसाब से कर सकते हैं। यहाँ पर जो है आपको क्यूब करना है, रोटेट करना है, तो ये आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको आइकॉन साइज का ऑप्शन देखने मिल जाएगा, कम ज़्यादा कर सकते हैं। डेस्कटॉप ग्राइड का ऑप्शन देखने मिल जाता है, आइकॉन ग्राइड का ऑप्शन देखने मिल जाता है, फोल्डर थंबनेल ग्राइड का ऑप्शन देखने मिलता है। और यहाँ पर जो है हाँ, वर्टिकल हॉरिजॉन्टल आप जो है ऐप ड्रॉयर को चाहते हैं तो यहाँ पर कर सकते हैं। बेसिकली यहाँ पर जो है आपका ऐप ड्रॉयर जो है वर्टिकल रहता है, यहाँ पर देख पाएंगे वर्टिकल रहता है। तो यहाँ पर जो है मुझे हॉरिजॉन्टल काफ़ी ज़्यादा पसंद है, तो बेसिकली मैं यहाँ पर जो है हॉरिजॉन्टल कर देता हूँ। हॉरिजॉन्टल करने के बाद यहाँ पर अगर आप देखिएगा तो अब देखिए ये जो हॉरिजॉन्टल हो गया और ये देखने में काफ़ी कूल लगता है वर्टिकल के मुकाबले। तो जो आपको पसंद हो आप यहाँ पर जो उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। टेक्स्ट कलर को आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं, कस्टमाइज कर सकते हैं, आपको जो कलर चाहिए आप यहाँ पर कस्टमाइज कीजिए। और देखिए यहाँ पर जो टेक्स्ट का कलर है वो जो है आपका चेंज हो जाएगा, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर कस्टमाइज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर स्मार्ट अरेंज का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बेसिकली यहाँ पर देखिए सारे एप्लीकेशन तितर बितर हुए पड़े हुए हैं, तो यहाँ पर स्मार्ट अरेंज में जस्ट क्लिक कीजिए, ओके कीजिए और देखिए सारे एप्लीकेशन जो है अपने अपने जगह पर सेट हो गए हैं, तितर बितर अब नहीं है। तो ये काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है, एक बार में जो है सब कुछ स्मार्टली तरीके से अरेंज हो जाता है। अदर सेटिंग्स की बात करें तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे सेटिंग्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि सर्च बार आप एनेबल करना चाहते हैं कर सकते हैं, हॉट सर्च इसे डिसेबल करना चाहते हैं कर सकते हैं, इन्फिनिटी स्क्रॉल जो कि स्क्रॉल होता रहेगा आपका होम स्क्रीन अगर आप डिसेबल करना चाहते हैं, ब्लर वगैरह यहाँ पर जो है आप एनेबल डिसेबल कर सकते हैं, ऐप ऑटो अरेंजमेंट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, एनेबल डिसेबल कर सकते हैं, फ्रीजर को भी और फोल्डर स्क्रॉलिंग वगैरह को भी आप यहाँ से एनेबल डिसेबल कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर जो है होम सेटिंग्स में और कुछ खास नहीं है। अगर आप यहाँ पर जो नोटिफिकेशन पैनल को नीचे कर लेते हैं तो नोटिफिकेशन पैनल पे भी आपको काफ़ी सारे शॉर्टकट देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि यहाँ पर जो है आपको फ्रंट में भी फ्लैश देखने को मिलता है, रियर में भी फ्लैश देखने को मिलता है। अगर आप यहाँ पर जो है फ्लैश के नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस एंड होल्ड करके रखते हैं तो यहाँ पर देखिए आपको 360 फ्लैश का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर जो आपका फ्रंट फ्लैश भी ऑन होगा और साथ साथ बैक फ्लैश भी ऑन होगा, तो ये काफ़ी कमाल का यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलता है। इनफैक्ट यहाँ पर आप जो है सिर्फ फ्रंट फ्लैश चाहते हैं तो सिर्फ फ्रंट फ्लैश आपका ऑन होगा, बैक फ्लैश ऑफ रहेगा। और आप ब्लैक बैक फ्लैश चाहते हैं तो यहाँ पर बैक फ्लैश भी कर सकते हैं। तो ये जो है काफ़ी कमाल का इसमें ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। Do not disturb का डायरेक्टली यहाँ से ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ऑटो स्विच, स्क्रीनशॉट वगैरह, हॉटस्पॉट वगैरह, लोकेशन, आई केयर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, डेटा सेवर। बाकी यहाँ पर जो है नीचे पेंसिल का आइकॉन दिया गया है, इस पर टैप कीजिएगा। टैप करने के बाद यहाँ पर जो भी आइटम मिसिंग है आप यहाँ से जो है ला सकते हैं। देखिए यहाँ पर जो है फोकस मोड दिया गया, फोकस मोड को यहाँ पर डायरेक्टली आप जो है डाल सकते हैं। इसके बारे में मैं थोड़ी देर बाद बात करूँगा। नेक्स्ट फीचर बात करें तो इसके लिए आपको आना पड़ेगा इसके सेटिंग्स का ऑप्शन में। सेटिंग्स का ऑप्शन पे आएगा तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। इन सभी ऑप्शन में आपको कुछ ना कुछ फीचर देखने को मिल जाता है। सबसे लास्ट वाले ऑप्शन की बात करें अबाउट फोन की, यहाँ पर आप जो है फ़ोन के बारे में जानकारी ले सकते हैं और यहाँ पर ई वारंटी कार्ड ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप रजिस्टर करके जो है ई वारंटी कार्ड को एक्टिवेट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको बिल वगैरह की जरूरत नहीं, डायरेक्टली ई वारंटी आपका एक्टिवेट हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर सिस्टम का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सिस्टम के ऑप्शन पे आएगा तो यहाँ पर आपको जो है जेसस का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर टैप कीजिएगा और यहाँ पर जो है आपको प्रिवेंट रिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। बेसिकली यहाँ पर जो है वाइब्रेशन, म्यूट म्यूट वगैरह ये ऑप्शन आपका देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पर जो है आप बैकअप वगैरह कर सकते हैं, रीसेट वगैरह कर सकते हैं, इरीज ऑल कर सकते हैं, मैनुअल गाइड वगैरह, सिस्टम अपडेट वगैरह, शेड्यूल पावर ऑन ऑफ अगर आप करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको शेड्यूल पावर ऑन ऑफ का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ऑटोमेटिकली आपका फ़ोन जो है पावर ऑन होगा, ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा शेड्यूल जब भी आप लगा कर रखिएगा तो। उसके बाद यहाँ पर गूगल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर जो है कुछ खास फीचर नहीं है। उसके बाद डिजिटल वेलबींग पेरेंटल कंट्रोल का ऑप्शन देखने को मिलता है। बेसिकली ये काफ़ी बढ़िया यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर अगर आप आकर देखिएगा तो जितने भी आपने जो है फ़ोन में डेटा यूज़ किए हैं या फिर जो जो एप्लीकेशन में आपने ज़्यादा टाइम स्पेंड किया है वो सब कुछ यहाँ पर शो कर देगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, मैंने गैलरी थोड़ा यूज़ किया है, फ़ोन मास्टर यूज़ किया और सेटिंग्स, तो यहाँ पर जो है सब कुछ आपको डेटा शो हो जाता है। इनफैक्ट यहाँ पर जो है आपको डैशबोर्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। डैशबोर्ड में आएगा तो यहाँ पर जो है हर एक एप्लीकेशन के जो है परमानेंटली आपको यहाँ पर जानकारी देखने को मिल जाएगी। हर एक एप्लीकेशन का जो है आप यहाँ पर अलग से जानकारी वगैरह ले सकते हैं। इनफैक्ट यहाँ पर अगर आप जो है ज़्यादा गेम खेलते हैं, गेम के एडिक्शन हो गए हैं और यहाँ पर जो है आप टाइमर वगैरह लगाना चाहते हैं तो ये भी लगा सकते हैं। यहाँ पर फ्री फायर है, जैसे कि यहाँ पर टाइमर पे क्लिक कीजिएगा, उसके बाद आप यहाँ पर दो घंटा तीस मिनट तक गेम खेलना चाहते हैं तो टाइमर लगा दीजिए, दो घंटा तीस मिनट तक आप यहाँ पर गेम खेलिए। उसके बाद ये ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा और अगर आप इसे डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट टाइम कर दीजिएगा और यहाँ पर आपका डिलीट हो जाएगा। तो ये भी काफ़ी बढ़िया ऑप्शन दिया गया। उसके बाद आपको यहाँ पर फोकस मोड का ऑप्शन देखने मिल जाएगा। ये मेरा फेवरेट ऑप्शन है। बेसिकली अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं और अपने फ़ोन से ध्यान हटाना चाहते हैं तो फोकस मोड काफ़ी कमाल का ऑप्शन है। यहाँ पर आप जो है उन उन एप्लीकेशन को सिलेक्ट कर लीजिए जिन जिन एप्लीकेशन को आप बेसिकली जो है यूज़ नहीं करना चाहते हैं पढ़ाई करते टाइम और वो ज़्यादा आपका ध्यान आकर्षित करता है आपके फ़ोन की तरफ, तो यहाँ पर जो है उन्होंने एप्लीकेशन को सिलेक्ट करके आपको टर्न ऑन कर देना है। जैसे आप टर्न ऑन कीजिएगा वो सारे एप्लीकेशन जो है आपके ब्लैक एंड व्हाइट हो जाएंगे। जैसे कि अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं तो यहाँ पर देखिए गैलरी ब्लैक एंड व्हाइट हो गया। अगर मैं टैप करता हूँ तो देखिए यहाँ पर फोकस मोड ऑन है, ये बता देगा, मतलब आपको पढ़ाई करना है बेसिकली, यहाँ पर जो है गेम वगैरह या फिर फोटोज़ वगैरह नहीं देखना है। और फोकस मोड को डीएक्टिवेट करने के लिए यहाँ पर जो है टर्न ऑफ दिया गया है, या फिर यहाँ से जो है आप डायरेक्टली शॉर्टकट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि मैंने लिया था उस समय, यहाँ से डायरेक्टली ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। तो ये काफ़ी कमाल का ऑप्शन दिया गया, मुझे ये ऑप्शन काफ़ी बढ़िया लगता है। डेफिनेटली आप चाहे तो इसका ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर do not disturb का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। बेसिकली ये काफ़ी यूजफुल है। यहाँ पर आप जो है शेड्यूल लगा सकते हैं कितने बजे जो है आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली साइलेंट हो जाए और ऑटोमेटिकली अनसाइलेंट हो जाए, ये शेड्यूल लगा के आप फ़ोन को रख सकते हैं। बेसिकली यहाँ पर जो है रात को आप फ़ोन को साइलेंट करके सोते हैं तो दिन में जो है अनसाइलेंट करना भूल जाते हैं, जिस वजह से काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट कॉल मिस हो जाते हैं। और do not disturb activate करने से और एक फ़ायदा होगा, यहाँ पर जो आप डायरेक्टली उन पर्सन को अलाउ दे सकते हैं जिनका कॉल आपके लिए ज़रूरी है, साइलेंट रहने पर भी आपका उठाना ज़रूरी है, तो उनको भी यहाँ पर जो है अलाउ दे सकते हैं।
तो डू नॉट डिस्टर्ब वाला ऑप्शन मुझे काफ़ी बढ़िया लगा। बाकी यहाँ पर बात करते हैं, यहाँ पर जो आपको स्मार्ट असिस्टेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर आएगा तो यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन देखने को मिलता है, जहाँ पर आपको जो है फ्रंट साइज, डिस्प्ले साइज यहाँ पर जो है एडजस्ट वगैरह कर सकते हैं। और यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी मेनू का ऑप्शन देखने को मिलता है, इसे एनेबल कीजिएगा। इसे एनेबल करने के बाद यहाँ पर जो है आपको नीचे की तरफ एक मैन का आइकॉन देखने को मिल जाता है, इस पर टैप कीजिएगा। इस पर टैप करते ही यहाँ पर जो है आपको मेन्यू ओपन हो जाता है, जहाँ पर आप गूगल असिस्टेंट है और यहाँ पर power on off, volume button, यहाँ पर रिसेंट ऐप वगैरह, ये सारे शॉर्टकट आपको यहाँ पर डायरेक्टली देखने को मिल जाते हैं। अगर आपको नहीं चाहिए तो यहाँ पर डिसेबल करके रख सकते हैं। मुझे ये जो है ज़्यादा ज़रूरी नहीं लगता है, बट आपको लगता हो तो आप यहाँ पर जो है वन हैंड मोड के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। पावर बटन एंड कॉल का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है और यहाँ पर मोनो ऑडियो का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो ये ऑप्शन आपको एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन में देखने को मिलता है। एक्शन एंड जेस्चर्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आप जो है थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। टैप टू वेकअप का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। लॉक स्क्रीन में आप डबल टैप करके यहाँ पर वेकअप कर सकते हैं। यहाँ पर जो है लॉक स्क्रीन है, डबल टैप कीजिए और यहाँ पर वेकअप हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर जो है अपना फेस दीजिए और आप यहाँ पर जो है अनलॉक कर लीजिए। तो ये काफ़ी कमाल का ऑप्शन दिया गया, डेफिनेटली आप चाहे तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। Three finger screenshot, three finger से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं यहाँ पर कुछ इस तरीके से। उसके बाद आपको यहाँ पर जो है अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिलता है। बेसिकली यहाँ पर जो है आपका गूगल से अकाउंट लॉगिंग है वो शो करता है। उसके बाद यहाँ पर सिक्योरिटी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आपको यहाँ पर जो है फिंगरप्रिंट वगैरह का ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पर आप अपना पासवर्ड देकर फिंगरप्रिंट वगैरह ऐड कर सकते हैं। टोटल पाँच फिंगरप्रिंट ऐड होता है। और यहाँ पर जो है काफ़ी लोग बोलते हैं ये पैटर्न लॉक कैसे लगाएं। बेसिकली फर्स्ट टाइम पे यहाँ पर पैटर्न लॉक नहीं लगता है, तो बेसिकली आपको यहाँ पर जो है स्क्रीन लॉक पे आ जाना है, यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप अपना पैटर्न दे दीजिए। पैटर्न देने के बाद यहाँ पर जो है पैटर्न या फिर नंबर दे दीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पर पैटर्न का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ से जो है पैटर्न वगैरह दे पाइएगा। और यहाँ पर जो है आपको स्मार्ट लॉक वगैरह का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और नीचे की तरफ आपको जो है स्क्रीन पिनिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ये काफ़ी यूज़फुल है। बेसिकली यहाँ पर जो है आप कभी कभार बच्चों को फ़ोन देते हैं यूट्यूब वगैरह चलाकर, तो वो यूट्यूब ना देखकर आपके फ़ोन के और भी जो है पर्सनल डेटा को देखने लगते हैं, और जिससे जो है आपका पर्सनल डेटा कभी कभार इरेज हो जाता है। तो यहाँ पर आप सिंपली जो है उन्हें पिन करके दे सकते हैं। यहाँ पर यूट्यूब ओपन कीजिए, रिसेंट ऐप को टैप कीजिए और यहाँ पर यूट्यूब पर टैप कीजिए और पिन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, पिन हो जाएगा। जैसे यहाँ पर पिन हो जाता है, यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन पैनल नीचे नहीं आएगा, होम नहीं हो पाएगा, बैक नहीं हो पाएगा, कुछ भी नहीं हो पाएगा। यहाँ पर जो है ये स्टिल हो चुका है। अब ये यूट्यूब पे ही रहेगा, यूट्यूब पे जो भी करना है वो बच्चा करेगा, इसके अलावा कुछ भी नहीं कर पाएगा। एग्जिट करने के लिए इन दोनों को एक साथ प्रेस एंड होल्ड करना है और यहाँ पर आपका फ़ोन लॉक हो जाएगा। लॉक होने के बाद आप पासवर्ड दीजिएगा, उसके बाद ही यहाँ पर जो ओपन होगा। तो स्क्रीन पिनिंग काफ़ी बढ़िया फीचर है आपके बच्चों के लिए, और आप अगर अपने फ्रेंड को जो है देते हैं कुछ यूज़ करने के लिए तो स्क्रीन पिनिंग करके ज़रूर दीजिएगा। तो ये काफ़ी बढ़िया यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पर लोकेशन वगैरह का, प्राइवेसी वगैरह के यहाँ पर जो है आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। स्टोरेज का ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ पर जो है स्टोरेज वगैरह आपका कितना बचा हुआ है क्या नहीं है। साउंड एंड वाइब्रेशन जहाँ पर आप जो है कस्टमाइज वगैरह कर सकते हैं, डू नॉट डिस्टर्ब वगैरह का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। थीम एंड लॉक स्क्रीन जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था।
वॉलपेपर का ऑप्शन देखने को मिलता है, जहाँ पर जो है डिस्प्ले वगैरह आपको दिया गया है। यहाँ पर जो है आप ब्राइटनेस वगैरह कम कर सकते हैं, आई केयर वगैरह यहाँ पर जो है शेड्यूल वगैरह लगा सकते हैं। बेसिकली आपके आंखों को जो है यहाँ पर जलन चुभन नहीं होगा जब भी आप जो है रात को यहाँ पर जो है रीडिंग वगैरह करते हैं तो, तो ये काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है, आप यहाँ पर जो है कम ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है आपको ऑटो ब्राइटनेस ऑन ऑफ का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, वॉलपेपर वगैरह का देखने को मिलता है, डार्क थीम का ऑप्शन देखने को मिलता है जो कि इस तरीके का आपको देखने को मिल जाता है। स्क्रीन टाइम आउट को आप ज़्यादा कर सकते हैं, स्क्रीन सेवर वगैरह यहाँ पर दिया गया है, लॉक स्क्रीन डिस्प्ले वगैरह में आप जो है यहाँ पर मैसेज वगैरह टाइप करके रख सकते हैं, जिससे यहाँ पर जो है बाई चांस आपका फ़ोन गुम हो जाए या फिर आपके साथ कोई हादसा हो जाए तो यहाँ पर आपके जो है हेल्प करने का जो है साधन हो सके। तो बेसिकली लॉक स्क्रीन में मैसेज देना काफ़ी ज़रूरी हो गया है आजकल। और साथ साथ यहाँ पर जो है बैटरी की बात कर लेते हैं तो बैटरी में यहाँ पर बैटरी सेवर देखने को मिल जाता है, बैटरी मैसेंजर, बैटरी परसेंटेज यहाँ पर जो है फर्स्ट बूट में शो नहीं होता है, तो यहाँ पर बैटरी परसेंटेज को यहाँ से आप एनेबल कर सकते हैं और आपका यहाँ पर जो है बैटरी परसेंटेज शो करने लगेगा। फर्स्ट बूट में आपको यहाँ से जो है बैटरी परसेंटेज को एनेबल करना है। साथ साथ यहाँ पर जो है आपको ऐप अपडेट्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, एप्लीकेशन वगैरह का नोटिफिकेशन वगैरह यहाँ पर देख पाएंगे और स्क्रीन ऑन टाइम वगैरह यहाँ पर जो है आप एप्लीकेशन को जो है सिलेक्ट करके क्लियर डेटा क्लियर कैसे करना चाहते हैं तो यहाँ से स्टोरेज क्लियर डेटा क्लियर कैसे वगैरह आप ये कर सकते हैं। ये तो नॉर्मल फ़ोन में सभी फ़ोन में होता है बेसिकली। और कनेक्टिविटी की बात करें तो यहाँ पर जो है आपको ब्लूटूथ का कनेक्टिविटी दिया गया है और यहाँ पर जो है हॉटस्पॉट वगैरह, यहाँ पर कास्टिंग वगैरह का जो है सपोर्ट नहीं है, ओटीजी का सपोर्ट नहीं है। बाकी यहाँ पर जो है आपको ये सारे फीचर जो है सेटिंग्स में देखने को मिल जाते हैं। नेक्स्ट की बात करें तो ये जो है डायरेक्ट वीडियो कॉल को सपोर्ट करता है। यहाँ पर जो है आप डायलर पैड पे आके नंबर डायल कीजिएगा, यहाँ पर जो है डायरेक्ट वीडियो कॉल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। बट यहाँ पर जो है Jio to Jio, Airtel to Airtel ही आप डायरेक्ट वीडियो कॉल कर सकते हैं, मतलब सेम नेटवर्क पे ही आप जो है वीडियो कॉल कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर जो है एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क पे कॉल करेंगे जैसे कि जियो टू एयरटेल, तो यहाँ पर वीडियो कॉल आपका जो है नहीं लगेगा। थ्री डॉट पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर कॉल हिस्ट्री वगैरह चेक कर सकते हैं। सेटिंग्स पे जाएगा, सेटिंग्स पे जाने के बाद यहाँ पर डिस्प्ले ऑप्शन देखने को मिल जाता है, साउंड एंड वाइब्रेशन ऑप्शन देखने को मिल जाता है, कॉलिंग अकाउंट ब्लॉक नंबर, यहाँ पर जो है नंबर वगैरह आप ब्लॉक कर सकते हैं ऐड करके, एक्सेसिबिलिटी वगैरह देखने को मिल जाता है, कॉलर आईडी स्पैम वगैरह का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, फिल्टर स्पैम कॉल को आप एनेबल करके रखिएगा, जिससे यहाँ पर जो है कोई भी स्पैम कॉल आता है ना तो ये ऑटोमेटिकली फिल्टर करके बता देगा ये स्पैम कॉल है, आपको इस कॉल को रिसीव करने की ज़रूरत नहीं, या फिर ये कॉल जो है आपका पैसा लूट लेगा, तो यहाँ पर जो है आप बच जाएंगे स्कैम वगैरह से। तो ये फीचर जो है बेसिकली आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। साथ साथ यहाँ पर आपको जो है काफ़ी सारे प्री इंस्टॉल अच्छे अच्छे एप्लीकेशन देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि यहाँ पर क्लियर है जो कि आपके रैम को डायरेक्टली क्लियर कर देता है एक क्लिक से ही। और साथ साथ यहाँ पर आपको फ़ोन मास्टर देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आप जो है जंक फाइल को क्लिक कर सकते हैं, सीपीयू कूल कर सकते हैं, फ़ोन बूस्ट कर सकते हैं, एंटीवायरस वगैरह, पावर सेविंग वगैरह का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ऐप लॉक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आप जो है एप्लीकेशन को लॉक करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप जो है एप्लीकेशन को लॉक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड वगैरह सेट कर लेना है। सेट करते हैं यहाँ पर जो है आपको ऐप लॉक हो जाएगा। अब गो टू सेटिंग्स बोलता है तो यहाँ पर सेटिंग्स पर आ जाते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर जो है सेटिंग्स हो गया, कुछ आपको अलाउ वगैरह देना पड़ेगा यहाँ पर जो है फ़ोन मास्टर को। तो अलाउ देने के बाद ये जो है वर्क करने लगेगा। इनफैक्ट यहाँ पर आप थ्री डॉट पे क्लिक करके यहाँ पर अपना पासवर्ड वगैरह चेंज कर सकते हैं, फिंगरप्रिंट वगैरह लगा सकते हैं, ये सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो देखते हैं यहाँ पर जो है पासवर्ड लगा कि नहीं। तो फेसबुक को ओपन करते हैं तो यहाँ पर देख पा रहे हैं पासवर्ड लग चुका है। अब मैं फिंगरप्रिंट देता हूँ या फिर यहाँ पर जो है अपना पासवर्ड वगैरह दूंगा, उसके बाद ही यहाँ पर जो है ओपन होगा। तो यहाँ पर जो है ये काफ़ी बढ़िया यहाँ पर जो है आपको ऐप लॉक वगैरह देखने को मिल जाता है। और साथ ही साथ यहाँ पर जो है आपको इनबिल्ट एफएम रेडियो देखने को मिल जाता है। आप यहाँ पर 3.5 एम जैक को कनेक्ट करके एफएम रेडियो का भी मज़ा उठा सकते हैं। और यहाँ पर साउंड रिकॉर्डिंग वगैरह भी देखने को मिलता है, कैलकुलेटर देखने को मिल जाता है जहाँ पर आप जो है कैलकुलेट वगैरह कर सकते हैं, करेंसी को यहाँ पर कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ पर करेंसी कन्वर्ट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और साथ साथ यहाँ पर जो है केयर का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बेसिकली यहाँ पर जो है आप अपना फ़ोन अगर जो है इन्फिनिक्स केयर में देना चाहते हैं, एड्रेस वगैरह जाना चाहते हैं, तो यहाँ से आप अपने एरिया का एड्रेस जान सकते हैं। यहाँ पर जो है आपके एरिया में कौन कौन सा जो है इन्फिनिक्स का यहाँ पर जो है आपका नॉर्मली जो है केयर है, तो यहाँ से आप जो है उसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। उसके बाद एक्स केयर का ऑप्शन दिया गया है जहाँ पर आप जो है एक्स केयर के ज़रिए जो है डेटा वगैरह ट्रांसफ़र कर सकते हैं। नोटपैड दिया गया, नोटपैड में लिख सकते हैं। और वेदर वगैरह you party mode दिया गया है जहाँ पर जो है आप बेसिकली एक साथ जो है काफ़ी सारे फ़ोन को कनेक्ट करके पार्टी वगैरह मना सकते हैं। इन्फिनिक्स के जितने भी फ़ोन रहेंगे उनमें you party रहता है, तो यहाँ पर कनेक्ट कीजिए। कनेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर जो है गाना प्ले कीजिए और सारे फ़ोन में जो है सेम गाना प्ले होगा एट ए टाइम। और यहाँ पर आप जो है एक छोटे से माहौल में पार्टी को अच्छे तरीके से मना पाएगा बिना किसी स्पीकर के, सिर्फ आप अपने स्मार्टफोन की मदद से। तो ये काफ़ी बढ़िया यहाँ पर जो है आपको ऐप देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर जो है आपको DTS sound का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आप जो है मूवी, गेम जैसा आप कर रहे होंगे वैसा आप यहाँ पर सेलेक्ट करके जो है साउंड का अच्छा मज़ा उठा सकते हैं। और साथ साथ यहाँ पर जो है आपको ग्राफिक्स इक्वलाइजर का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जहाँ पर आप खुद से यहाँ पर जो है कंट्रोल वगैरह कर सकते हैं। यही नहीं, यहाँ पर जो है हाई ट्रांसलेशन का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बेसिकली यहाँ पर आप जो है ट्रांसलेट वगैरह कर सकते हैं डायरेक्टली। जी हाँ, यहाँ पर जो है आपको ट्रांसलेट वगैरह का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आपको यहाँ पर जो है अलाउ वगैरह दे देना है। उसके बाद यहाँ पर जो है आप डायरेक्टली जो है ट्रांसलेट वगैरह कर सकते हैं। यहाँ पर स्टार्ट करते हैं तो देखिए यहाँ पर जो है आपको ट्यूटोरियल दिखा रहा है, जिसके आप यहाँ पर देख पा रहे हैं मैग्नीफिकेशन ग्लास को जो है आप टेक्स्ट की तरफ ले जाइएगा तो यहाँ पर ट्रांसलेट हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप इस ट्रांसलेशन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको जो है कमाल का फ्रीजर ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ये मेरा फेवरेट ऑप्शन है। बेसिकली आप जो है उन एप्लीकेशन को यहाँ पर ऐड करके रख सकते हैं जिनका आप इस्तेमाल नहीं करते हैं, बेसिकली रेयर इस्तेमाल करते हैं, और वो जो है आपके बैकग्राउंड के डेटा को हमेशा चूसते रहते हैं और साथ साथ यहाँ पर आपके मेमोरी को भी फुल करते रहते हैं। तो यहाँ पर फ्रीजर पे आकर ऐड पे क्लिक कर लीजिएगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पर जो है जो मैं गेम खेलता हूँ, फिलहाल मुझे है गेम खेलते टाइम ही ज़रूरत पड़ता है, नॉर्मली नहीं ज़रूरत पड़ता है। फेसबुक वगैरह हो गया, ये जो है डेटा कंज्यूम करते रहते हैं बैकग्राउंड में आपका, तो इन्हें जो है आप ऐड करके रख सकते हैं और ये जो है फ्रीज हो जाएंगे। आप यहाँ पर फ्रीजर पे आकर डायरेक्टली इन्हें ओपन कर सकते हैं और ये जो है आपका चलेगा, बट नॉर्मली यहाँ पर जो है आपका बैकग्राउंड में इसका कोई भी वर्क नहीं होगा। तो ये काफ़ी कमाल का ये फ्रीजर ऑप्शन है। अगर आप हटाना चाहते हैं टैप कीजिए, यहाँ पर ओके कीजिए और ये ऑटोमेटिकली जो है फ्रीजर से हट जाएगा। सो फ्रेंड्स, I hope आप सभी को Infinix Smart HD 2021 का फीचर वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस फ्रेंड वीडियो को लाइक कर दिएगा, साथ साथ चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दिएगा, क्योंकि मैं इसी तरीके के इंटरेस्टिंग वीडियोज लाते रहता हूँ। और इस फोन से रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन या फिर कोई भी क्वेरी हो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, या फिर आपने इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो कर लीजिए, जहाँ पर मैं काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ। इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो करने का एक फायदा होगा, डायरेक्टली आप उसे कम्युनिकेट कर पाएगा, चैट कर पाएगा और वहाँ पर स्क्रीनशॉट या फिर वीडियो रिकॉर्ड करके भेज पाएगा, जिससे मैं आपके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ईजिली कर पाऊंगा। तो इंस्टाग्राम अकाउंट को डेफिनेटली फॉलो कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं आपके साथ अगली वीडियो में एक नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, और यूं हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए Rj Technicals के साथ।